वेल हेलो गाइस मेरा नाम है हर्षन स्वागत है आप लोगों का हमारे ब्रांड न्यू वीडियो में। और आज की इस वाली वीडियो में हम लोग दोबारा से खेलने वाले हैं INDIAN BIKE DRIVING 3D। तो इस वाले एपिसोड में क्या होगा कि हमारा जो कैरेक्टर है कॉस्मो, उसको इस पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा बॉस बनना है, जिसके लिए शायद उसको कुछ ऐसा करना होगा कि उसको डुगान के नजरों में आना पड़ेगा। अब डुगान कौन है? इस वर्ल्ड का सबसे बड़ा बॉस और सबसे बड़ा माफिया गैंगस्टर। तो अगर हमारे कैरेक्टर कॉस्मो को इस वर्ल्ड का सबसे बड़ा गैंगस्टर बनना है तो पहले तो उसकी नजरों में आना पड़ेगा, फिर उसको हराकर उसका बॉस बनना पड़ेगा, जिसके लिए शायद से हमें कुछ माफिया वाला हरकत करना पड़ेगा ताकि हमारा नाम उस तक पहुंच सके। तो मैं सोच रहा हूं ना, क्यों ना एक ट्रेन को हाईजैक यानी एक ट्रेन को कब्जा किया जाए। गाइस अगर हम ऐसा करते हैं ना तो मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि डुगान हमें जरूर से बुलाएगा और शायद से वो हमें कोई काम भी दे दे, और काम देने के बाद तो हम उसके पार्टनर भी बन जाएंगे। और वैसे भी हमारा तो टारगेट यही है कि हम डुगान के पार्टनर बन जाए, फिर उसके ही बॉस बन जाए। तो गाइस ये ट्रेन मुझे काफी सही लग रहा है, अगर हम इसको अपने कब्जे में कर लेंगे तो हमारा ना इस शहर में नाम भी होगा, खौफ होगा और काफी सारे हम पैसे भी कमा सकते हैं। तो गाइज मैं सबसे पहले देखता हूं कि इस कैबिन में कोई ड्राइवर है या नहीं है, तो मुझे इसके ऊपर चढ़ जाना चाहिए। और ये ड्राइवर मुझे रोकने की कोशिश कर रहा है, बट ये जानता नहीं है मैं कौन हूँ। और गाइस चलो अब हम लोग इस ट्रेन को आगे बढ़ाते हैं। वैसे भी ये ट्रेन तो हमारा हो गया अब ना, मेरा मतलब है कि ये ट्रेन तो अब हमारे कब्जे में हो गया। गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बोलना चाहता हूँ। ये जो मैं स्टोरी सीरीज शुरू कर रहा हूँ ये काफी ज्यादा लंबा होगा, मतलब कि ये जो स्टोरी मैंने प्लान किया है ना, काफी ज्यादा सोचने के बाद और काफी ज्यादा स्क्रिप्टिंग के बाद प्लान किया है। और ये स्टोरी में आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा, मैं एकदम गारंटी देता हूँ। इसलिए अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करोगे ना तो आप सारे स्टोरी वीडियोस को बड़े ही आराम से देख सकते हो। तो गाइस यार हमने इस ट्रेन को इतने टाइम तक अपने कब्जे में रखा तो हमें काफी सारे कॉल्स भी आ गए। तो मैं सोच रहा हूँ मुझे कॉल पे बात कर लेना चाहिए। हेलो, मैं इस ट्रेन को तब छोड़ूंगा अगर आप मुझे एक फॉर्च्यूनर ला कर देते हो। और साथ ही ना हमें कुछ पैसों की भी जरूरत पड़ेगी, बिकॉज हमें आगे बहुत ज्यादा काम होगा। तो क्या उन्होंने फॉर्च्यूनर को ला दिया होगा? चलो हम लोग ट्रेन के पीछे जाकर देखते हैं। गाइस मुझे थोड़ा सा तो शक लग रहा है कि कहीं वो लोग हमारे साथ कोई ट्रिक ना खेल दे, बट कोई बात नहीं, हमारे पास तो गोलियां भी है और वो लोग कुछ कर भी नहीं सकते। और वैसे भी हमारा कॉस्मो कमजोर थोड़ी ना है, ये यहाँ का सबसे बड़ा गैंगस्टर बनने वाला है। गाइस हमारे साथ एक्चुअली क्या हुआ कि हम लोग काफी टाइम यहाँ पर रुके, फिर हमें फॉर्च्यूनर भेज दिया गया और साथ ही हमें पैसे भी मिल गए। तो गाइज अब तो हमें यहाँ से जल्दी से निकल जाना चाहिए, वरना पुलिस वालों की गाड़ियां हमें छोड़ेगी नहीं। और मुझे ये भी पता है कि डुगान भी मुझे जरूर से कॉल करेगा। गाइज हमारे कॉस्मो के साथ ऐसा हुआ कि एक सेक्रेटरी ने उसको कॉल किया जो कि डुगान का सेक्रेटरी था, और उसने उसे एक जगह मिलने को बुलाया। तो हम लोग चलो उस जगह पर जाते हैं और उससे मिलते हैं। शायद से हमारे कॉस्मो को कोई ऐसा काम मिल जाए जिसके कारण वो बहुत बड़ा गैंगस्टर भी बन सके और उनके ग्रुप में शामिल हो सके, जो कि कॉस्मो का अभी मेन एम है। वैसे पता नहीं गाइस क्या होता है, बट हम लोग जाते हैं और ये काफी दूर जगह मुझे लग रही है, और यहाँ पर हमारी फॉर्च्यूनर की स्पीड भी काफी ज्यादा है। तो गाइज यहाँ पर मुझे डाउट लग रहा है उसने मुझे बुलाया कहाँ पर था। तो गाइस शायद से हम लोग थोड़ा सा रास्ते में कंफ्यूज हो गए बट अब हम लोग शायद वहाँ पर पहुँचने वाले हैं। यहाँ पर मुझे थोड़ा समझ तो नहीं आ रहा और शायद मैंने उसे पीछे ही छोड़ दिया। मुझे लग रहा है ना यहाँ पर शायद से कुछ तो हुआ है बिकॉज़ यहाँ पर हेलीकॉप्टर भी पलटी हुई है और साथ में स्कॉर्पियो तो ऐसे ही खड़ी है। गाइस अच्छा होगा अगर हम लोग एक गन लेकर ही सामने जाए बिकॉज़ आगे कुछ भी हो सकता है, क्या पता कोई हम पे अटैक ही कर दे। और यहाँ पर स्कॉर्पियो का दरवाज़ा भी टूटा हुआ है। शायद से यहाँ पर सच में कुछ हुआ है। और जहाँ तक मुझे पता है कि उस सेक्रेटरी ने मुझे बताया था, यानी कॉस्मो को बताया था कि वो एक स्कॉर्पियो में ही आने वाला है, बट वो है कहाँ? गाइस मुझे यहाँ पर काफ़ी अजीब लग रहा है और मैं यहाँ से निकलता हूँ, पता नहीं यहाँ पर क्या मैटर हुआ होगा। और मुझे इस चीज़ के बारे में थोड़ी छानबीन भी करनी पड़ेगी बिकॉज़ अगर ऐसा नहीं मैंने किया तो उल्टा मैं ही फंस जाऊँगा। तो यहाँ पर से हमें जल्दी से निकल जाना चाहिए बिकॉज़ अगर हम ऐसा नहीं करते तो उल्टा कॉस्मो ही फंस जाएगा। और फंस जाएगा इसलिए बिकॉज़ डुगान सोचेगा कि उसके सेक्रेटरी को हमने ही मारा है। और सच बताऊँ तो अगर हम डुगान की नज़रों में चढ़ गए तो कॉस्मो का जीना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए और शायद से मेरे गाड़ी का थोड़ा तेल भी खत्म हो रहा है, मुझे इसमें तेल भी भरवाना पड़ेगा। चलो गाइज आज तो हमने बहुत ज़्यादा काम कर लिया, बट यहाँ पर कॉस्मो की गर्लफ्रेंड भी है, तो शायद कॉस्मो उससे मिलना भी चाहता है और उससे बात करना चाहता है। तो उन दोनों के बीच शायद कुछ तो लड़ाई वगैरह हुआ है बिकॉज़ दोनों गुस्से में लग रहे हैं और वो लोग बहुत ही गुस्से में बात भी कर रहे हैं, पता नहीं क्या होगा। और कॉस्मो तो मुझे ज़्यादा ही गुस्से में लग रहा है। और क्या वो मतलब गोली निकालने की कोशिश कर रहा है सच में? क्या वो अपनी गर्लफ्रेंड को मारेगा? सच में गाइस उसने अपनी गर्लफ्रेंड पे गोली चला दी। पता नहीं कॉस्मो क्या कर रहा है, इसे गैंगस्टर बनना है कि क्या बनना है, और इसने उसको मार भी दिया। तो गाइस कॉस्मो का ऐसा सोचना है ना कि उसके पास लड़कियों की कमी नहीं है, वो आगे जाकर और भी लड़कियों को सेट कर सकता है।